अस्सलाम वालेकुम बच्चों, तो आज के इस लेक्चर में exercise 2.3 का मैं question number 16 और 17 करवाऊंगी। इस क्वेश्चन में y दिया गया है और हमने ये प्रूव करना है कि two x d y over d x plus y, इसका ये वाला आंसर प्रूव करना है। तो y का हमें तो सबसे पहले फर्स्ट डेरिवेटिव चाहिए, फिर ये जो कंडीशन रिक्वायर्ड है इसको सिंप्लीफाई करेंगे। तो ये y दिया गया है, अब इसका फर्स्ट डेरिवेटिव ले लेंगे। तो हम इसको पहले डिफ्रेंशिएट कर लेंगे with respect to x, d y over d x, और इस साइड पे भी डेरिवेटिव ले लेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। ये x power one over two, ये x power one over two है, जब ऊपर ले जाएंगे तो x power minus one over two हो जाएगी। तो अब इसका डेरिवेटिव ले लेंगे पावर रूल से, पावर शुरू में, फिर पावर में से एक लेस और फिर बेस का डेरिवेटिव यानी कि एक्स का डेरिवेटिव जो कि with respect to x one हो जाएगा। अब इसका दरमियान में माइनस, इसी तरह पावर शुरू में, फिर पावर में से एक लेस और फिर बेस का डेरिवेटिव एक्स का डेरिवेटिव जो कि वन हो जाएगा। तो one over two x power, अब टू यहाँ जब एलसीएम लेंगे ना तो यहाँ टू आ जाएगा, ऊपर वन माइनस टू हो जाएगा, ये तो minus minus plus one over two हो जाएगा और यहाँ पे भी एलसीएम टू यहाँ माइनस वन और माइनस टू हो जाएगा। तो one over two x power one minus two करेंगे तो माइनस वन ओवर टू आ जाएगा, plus one over two x की power minus three over two. तो ये आ गया है बच्चों इसका first derivative d y over d x. तो यहाँ तक हमने जस्ट इसका फर्स्ट डेरिवेटिव निकाला है। अब जो क्वेश्चन में कंडीशन है उसको वेरीफाई करेंगे। बच्चों मैं इसको ये भी लिख सकती हूँ वन ओवर टू, ये पावर नीचे आके x one over two plus हो जाएगा, ये भी वन ओवर टू एक्स की power minus three over two है जो कि नीचे आके प्लस हो जाएगी। तो ये आंसर आ गया है d y over d x का। अब क्वेश्चन में हमें इस d y over d x के साथ टू एक्स चाहिए, तो मैं इसके साथ पहले तो एक्स को और साथ टू को दोनों को इकट्ठा मल्टीप्लाई कर देती हूँ, two x d y over d x. अब मैं इसका आंसर निकाल रही हूँ। तो अब मैं जब two x d y over d x के साथ जब मल्टीप्लाई करूँगी ना, एक तो ऊपर टू एक्स आ जाएगा यानी कि टू एक्स के साथ इस वैल्यू को, नीचे ये वाली वैल्यू एज इट इज़ रहेगी। जब इसके साथ भी टू एक्स मल्टीप्लाई होगा तो ऊपर टू एक्स आ जाएगा और एक्स की पावर थ्री ओवर टू। एक तो ये टू कैंसल आउट, एक इसमें से ये टू कैंसल आउट, यहाँ पे two x d y over d x ही रहेगा। अब यहाँ पे जो बाकी वैल्यू बची है इसको लिख लेते हैं। एक तो यहाँ पे एक्स रह गया और ये स्क्वायर रूट एक्स रह गया, दूसरा यहाँ पे एक्स रह गया और ये x power three over two है, तो इसको मैं एक्स और स्क्वायर रूट एक्स लिख सकती हूँ। इसकी रीज़न देखें, एक्स पावर वन और x power one over two अगर मैं ऐड करूँ तो थ्री ओवर टू बनता है, तो थ्री ओवर टू को मैं एक्स और स्क्वायर रूट एक्स लिख सकती हूँ, तो मैंने यहाँ पे इसको यही लिख दिया है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं और इसमें से ये एक्स कैंसिल आउट, ये जो एक्स है ना इसको मैं स्क्वायर रूट एक्स और स्क्वायर रूट एक्स भी लिख सकती हूँ, divided by square root x, और यहाँ पे सिर्फ one over square root x रह जाएगा। क्यों? देखिए अगर मेरे पास ये टू का स्क्वायर है ना तो मैं इसको, ये सिर्फ टू है, इसको स्क्वायर रूट टू और टू लिख सकती हूँ, ये स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट टू, यानी कि दो दफ़ा तो वो सिर्फ टू ही रह जाता है स्क्वायर लेने से। अब इसमें से भी एक तो ये स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पे स्क्वायर रूट एक्स और one over square root x रह गया। अब इसको यही रहने देते हैं, अब बाद में इसको हल कर लेते हैं। ये आ गया answer two x d y over d x का, ये हमने निकाल लिया है। अब इसके अंदर क्या करना है, वाई को ऐड करना है, तो मैं इसको इसके अंदर वाई को ऐड कर दूंगी, यानी कि two x d y over d x में वाई ऐड कर देंगे। तो अब इस साइड पे मैं वो वाई की वैल्यू ऐड कर दूंगी, क्योंकि ये तो answer two x d y over d x का है। अब इसके अंदर वाई, और वाई सवाल के अंदर दिया गया है जो कि क्या है, square root x minus one over square root x है, इसको यहाँ पे ऐड कर देंगे, square root x minus one over square root x. तो ये तो प्लस माइनस कैंसिल आउट, और ये आ गया टू स्क्वायर रूट एक्स। तो यही हमें क्वेश्चन में रिक्वायर्ड कंडीशन थी, यही प्रूव करनी थी, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करके ये प्लस वाली वैल्यू बनाई थी ताकि वाई में ये ऐड होके कैंसिल आउट हो जाए। तो ये हमारी रिक्वायर्ड कंडीशन थी, यही इस वैल्यू के अंदर प्रूव करना था इस क्वेश्चन के अंदर। देखिए two x d y over d x plus y is equal to two square root x, तो two x d y over d x plus y is equal to two square root x, यही इसका आंसर प्रूव हो गया है। इसके बाद करते हैं question नंबर 16। तो इसके बाद बच्चों है question नंबर 17, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है ये। इसमें दिया गया है y is equal to x power four plus two x square plus two. तो सबसे पहले d y over d x निकालना है, तो हम इसका डेरिवेटिव निकाल लेंगे पावर रूल से। पावर शुरू में, फिर पावर में से एक less four minus one three हो जाएगा, एक्स का डेरिवेटिव वन हो जाएगा। अब यहाँ पे टू है तो पावर जब शुरू में आएगी two two ज़ार four x, two minus one करेंगे तो वन, और ये कॉन्स्टेंट है, इसका डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, तो ये इसका आंसर आ गया। अब ये वाली वैल्यू मैंने बनानी है, इसमें से देखें फोर एक्स बाहर है तो मैं इसमें से भी फोर एक्स कॉमन ले लूँगी, तो बाकी एक्स स्क्वायर रह जाएगा और प्लस वन रह जाएगा। अब यहाँ पे मैं इसको यहाँ स्क्वायर रूट बनाना है ना, तो मैं इसको ये लिख सकती हूँ square x square plus one का स्क्वायर, क्योंकि ये वाला स्क्वायर तो स्क्वायर रूट को कैंसिल आउट कर देगा ना, बाकी वही वैल्यू है, तो मैं इसको ये लिख सकती हूँ। तो मैंने अब इसका स्क्वायर ओपन कर लेना है, ये एक्स का स्क्वायर एक्स पावर फोर हो जाएगा वन और टू ए बी यानी कि टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो ये इसको लिख सकते हैं। अब ये इसके अंदर वाई बनाना है हमने, तो ये four x as it is. अब y किसके इक्वल है, x power four plus two x square plus two के इक्वल है, लेकिन यहाँ तो वन है। अब वन में मैंने टू बनाना है इसके अंदर, तो मैं टू बनाने के लिए इसमें खुद से वन ऐड भी कर दूंगी और सब्ट्रैक्ट भी कर दूंगी। तो ये फोर एक्स इसी तरह, और ये x power four plus two x square, ये वन और वन टू बन जाएगा, और ये वाला वन इसी तरह। अब यहाँ से यहाँ तक ये वाली तो सारी वैल्यू y है, क्वेश्चन के अंदर दी गई है, इसकी जगह y put कर सकते हैं, तो मैं अब इसकी जगह पे y put कर दूंगी, y और ये वाला माइनस वन इसी तरह। तो d y over d x इसके इक्वल आ गया है four x square root y minus one. तो यही इस क्वेश्चन के अंदर रिक्वायर्ड कंडीशन थी, यही वैल्यू हमने प्रूव करनी थी, यही इसका आंसर होगा।